नमस्कार साथियों, आज है 17 ऑफ मई और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। मिल देखते हैं आज का वर्ड। तो फर्स्ट वर्ड है सेडिशन। अगर सेडिशन की बात करें तो ये एक नाउन है। ये नाउन क्यों है? क्योंकि इसके लास्ट में आई एन सफिक्स आ रहा है। तो हमने बहुत सारे वीडियो में बताया है कि जिस भी वर्ड के लास्ट में आई ओ एन सफिक्स आता है तो वो क्या हो जाता है? नाउन हो जाता है, ठीक है। और अगर सेडिशन के मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है कंडक्ट और speech inciting people to rebel against the authority of a state और मोनार्क। यानी किसी मोनार्क या स्टेट के अगेंस्ट क्या करना, रिबेल करने के लिए लोगों को भड़काना, ठीक है। तो उसके लिए सेडिशन वर्ड यूज करते हैं। मोनार्क किसको बोलते हैं? जहाँ पे मतलब एक ही पर्सन क्या कर रहा हो, राज कर रहा हो, ठीक है, तो उसको मोनार्क बोलते हैं, ठीक है। और स्टेट तो आप समझते ही हैं। तो उसके अगेंस्ट किसी को रेबल के लिए भड़काने के लिए सेडिशन वर्ड यूज करते हैं, जिसका मीनिंग होता है राजद्रोही। राजद्रोही मतलब जो राज के अगेंस्ट विरोध करे उसको राजद्रोही बोलते हैं, ठीक है, विद्रोह करे, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो रिवोल्ट हो सकता है, जैसे रिवोल्ट ऑफ 1857 आप पढ़े होंगे, अपराइजिंग हो गया, इंसुरेक्शन हो, हो, हो गया, या फिर म्यूटिनी हो गया, सिपोई म्यूटिनी जिसको बोला गया था रिवोल्ट ऑफ 1857, यानी कि क्या होता है वो माने सैन्य विद्रोह उसको बोलते थे, ठीक है, सिपोई म्यूटिनी। तो यानी कि वो क्या हुए थे, विद्रोह कर दिए थे किसके अगेंस्ट, तो जो मतलब ब्रिटिशर्स थे उसके अगेंस्ट, ठीक है। तो सेडिशन मतलब आप समझ गए। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड है डिसएफेक्शन। क्या है? डिसएफेक्शन। देखिए इसके लास्ट में भी कौन सा सफिक्स आ रहा है, आई ओ एन, इसलिए ये क्या हो गया, नाउन हो गया। डिसएफेक्शन की बात करें तो ये एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग होता है ए स्टेट और feeling of being dissatisfied specially with people in authority और ए सिस्टम ऑफ कंट्रोल। मतलब एक ऐसा फीलिंग जो क्या कर रहा हो, डिससेटिस्फाइड यानी कि असंतुष्ट फील करा रहा हो, ठीक हो, इसके साथ तो specially with people in authority यानी कि जो कोई सिस्टम के कंट्रोल कर रहा हो या अथॉरिटी में कोई पीपुल है, ठीक है, उससे आप क्या होगा, डिससेटिस्फाई होगा। तो इसके लिए कौन सा वर्ड यूज करेंगे, डिसअफेक्शन करेंगे, ठीक है, जिसका हिंदी मीनिंग होता है नाखुशी। क्या होगा, नाखुशी। सपोज आप कोई सरकारी काम कराने जाते हैं तो वहाँ जिस मतलब सिस्टम जिसके कंट्रोल में होता है तो आप सोचते हैं कि यहाँ पे काम आसानी से हो जाएगा, लेकिन जल्दी करते नहीं हैं। जो भी सरकारी कर्मचारी होते हैं वो क्या करते हैं, आपको टाइम पे टाइम देते हैं कि इस टाइम आइए, इस टाइम आइए, तो उससे आपको क्या होता है, आपको बुरा लगता है और आप डिससेटिस्फाई हो जाते हैं। तो इसके लिए डिसअफेक्शन वर्ड यूज कर सकते हैं, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करते हैं, इसका सिनोनिम्स क्या हो सकता है, तो डिससेटिस्फेक्शन हो सकता है, डिसग्रंटलमेंट हो सकता है, डिसकंटेंट हो सकता है, ठीक है, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए, या फिर रिजेंटमेंट हो सकता है। इतने सारे इस वर्ड के सिनोनिम्स हो गए। वर्ड क्या है, डिसअफेक्शन, जिसका मतलब होता है नाखुशी, मतलब आप किसी से नाखुश हो गए, ठीक है, स्पेशली किसके साथ, जो मतलब जिसके हाथ में कोई अथॉरिटी है या फिर कंट्रोल है उस सिस्टम का, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है रिप्रेसिव। रिप्रेसिव की बात करें तो ये एक एडजेक्टिव है। क्या है, एडजेक्टिव, जिसका मीनिंग होता है मेकिंग वन फील ऑप्रेस्ड, यानी कि किसी को क्या कर देना, ऑप्रेस्ड फील करा देना, ठीक है, यानी कि दमनकारी इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स स्टिफलिंग हो सकता है।
डोमिनियरिंग हो सकता है, या फिर कोएर्सिव या फिर ऑपरेसिव, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। कोएर्सिव या ऑपरेसिव ये सब क्या होगा, इसके सिनोनिम्स हो गए। वर्ड क्या है, रिप्रेसिव, जो एक एडजेक्टिव है। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है मार्जिनलाइज्ड। क्या है, मार्जिनलाइज्ड। मार्जिनलाइज्ड की बात करें तो ये एक एडजेक्टिव है। क्या है, एडजेक्टिव, जिसका मीनिंग होता है ऑफ ए पर्सन, ग्रुप और कंसेप्ट ट्रीटेड एज इनसिग्निफिकेंट और पेरिफेरल। मतलब कोई पर्सन हो, कोई ग्रुप हो या कोई ऐसा कंसेप्ट जो कैसा ट्रीट कर रहा हो, इनसिग्निफिकेंट और पेरिफेरल। इनसिग्निफिकेंट, देखिए सिग्निफिकेंट मतलब क्या होता है, इंपॉर्टेंट, और इनसिग्निफिकेंट मतलब अनइम्पोर्टेंट समझ लीजिए, ठीक है। तो उपेक्षित इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स इग्नोर्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इग्नोर्ड हो जाएगा। देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं होता है उसको आप क्या कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। जैसे आप पढ़ाई ही करते हैं, जो वर्ड आप मतलब जब आपके लिए नहीं लगता है कि ये मतलब हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है तो आप उसको इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। डिसरिगार्डेड हो सकता है, अननोटिस हो सकता है, या फिर ओवरलुक्ड हो सकता है, ठीक है। ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। और अनहीडेड भी हो सकता है। तो ये सब क्या हो गए, इस वर्ड के सिनोनिम्स हो गए। वर्ड क्या है, मार्जिनलाइज्ड, जिसका हिंदी मीनिंग होता है उपेक्षित। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है चिलिंग। क्या है, चिलिंग। चिलिंग की बात करें तो एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है हॉरिफाइंग और फ्रेटनिंग। हॉरिफाइंग और फ्रेटनिंग मतलब देखिए हॉरिफाइंग किसको बोलते हैं, जो आप मतलब डरावना हो, जिसको देख के आपको डर लगे, ठीक है, तो उसको हॉरिफाइंग या फ्राइटनिंग कर बोलते हैं। जैसे किसी का गंदा शक्ल देख के आप डर गए तो उसके लिए उसके लिए कौन सा वर्ड यूज कर सकते हैं, चिलिंग, ठीक है। सिनोनिम्स की ये हिंदी मीनिंग डरावना हो गया। सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स क्या हो सकता है, स्कैरी हो सकता है, अनसेटलिंग हो सकता है, या फिर डिस्ट्रेसिंग हो सकता है, अनर्विंग हो सकता है, या फिर टेरिफाइंग हो सकता है। ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए, जिन सब का मतलब एक ही चीज़ होता है, तो क्या, डरावना, मतलब कोई ऐसा चीज़ जो आपको अंदर डर पैदा कर दे और फ्राइटन हो जाए, ठीक है, आपके अंदर डर और भय पैदा करने वाला चीज़ को क्या बोलेंगे, चिलिंग बोलेंगे, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, इनर्वेट। इनर्वेट की बात करें तो ये एक वर्ब है। इनर्वेट क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है मेक समवन और समथिंग वीकर और लेस इफेक्टिव, यानी किसी चीज़ के इफेक्ट को क्या करना, कम कर देना, उसको कमज़ोर कर देना, ठीक है, चाहे वो कोई इंसान हो या कोई चीज़ हो, ठीक है। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, प्रभावहीन करना या शक्तिहीन करना। क्या करना, प्रभावहीन करना या शक्तिहीन करना। इनर्वेट मतलब क्या होगा, मतलब देखिए जैसे एनर्जी, किसी के एनर्जी को आप क्या कर देंगे, लेस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, इनर्वेट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि उसके एनर्जी को, मान लीजिए किसी का एनर्जी उस, उसके पास नहीं है, उसको मतलब आप एनर्जी इधर उधर वेस्ट करा दिए तो वो क्या करोगे, वो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा। तो सिनोनिम्स इसका क्या हो सकता है, डेबिलिएटेड हो सकता है, इमेस्कुलेट हो सकता है, इनफीबल हो सकता है, या फिर अंडरमाइन हो सकता है। ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए, जिन सब का मतलब यह होता है प्रभावहीन करना या शक्तिहीन करना। अंडरमाइन वर्ड भी हमने कराया था जिस, जिसका सेम मीनिंग बताया था। तो अगर आप पीछे से सेशन देख रहे हैं तो ज़रूर आपको पता होगा। और आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करना नहीं भूलिएगा, वीडियो ज़रूर लाइक कीजिएगा। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है, वो कोई सजेशन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है।
अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड क्या है? अनटेनेबल। क्या है? अनटेनेबल। लास्ट में बी एल ई सफिक्स आ रहा है। कौन सा सफिक्स आ रहा है? तो बी एल ई सफिक्स। और मैंने बार बार आपको बताया है कि जिस भी वर्ड क्लास में बी एल ई सफिक्स आता है वो क्या हो जाता है? एडजेक्टिव हो जाता है, ठीक है। ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच हो गया? एडजेक्टिव। इसके मीनिंग की बात करें तो मीनिंग होता है not able to be supported और डिफेंडेड अगेंस्ट क्रिटिसिज्म और no longer able to continue, यानी कि कोई मतलब ऐसा जो क्या हो सपोर्टर सपोर्ट करने के एबल नहीं हो, ठीक है, या फिर डिफेंड करने के किसी क्रिटिसिज्म के। मान लीजिए किसी का कोई कोई बुराई कर रहा है और वो उसके अगेंस्ट नहीं जा सकता, उसको डिफेंड नहीं कर सकता हो, या फिर कोई कोई चीज, किसी चीज़ को कंटिन्यू करने के एबल नहीं हो, तो उसके लिए अनटेनेबल वर्ड यूज कर सकते हैं। देखिए टेनेबल को एबल से भी याद कर सकते हैं, जो मतलब किसी किसी चीज़ के एबल ना हो तो उसको अनटेनेबल बोलेंगे, ठीक है। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा? असमर्थनीय। क्या हो जाएगा? असमर्थनीय इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो अनसस्टेनेबल हो सकता है, या फिर इनडिफेंसिबल हो सकता है, या फिर अनसाउंड हो सकता है। ये सब क्या होगा? इसके सिनोनिम्स होगा। अनप्लाउजिबल भी इसके सिनोनिम्स हो सकता है। जिन सब का मतलब होता है असमर्थनीय, यानी कि जो क्या करे किसी के सपोर्ट करने में एबल ना हो या फिर डिफेंड करने में, किसके अगेंस्ट? तो क्रिटिसिज्म के अगेंस्ट, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है वेग्यू। वेग्यू की बात करें तो एक एडजेक्टिव है। वेग्यू क्या है? एक एडजेक्टिव है। चलिए ये हम आपको एज ए होमवर्क दे रहे हैं, इसका मीनिंग को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, इसका मीनिंग, इसका सिनोनिम्स, जो भी चीज़ आपको इस वर्ड के बारे में पता होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। देखते हैं किसका किसका कमेंट आता है। अगर जो करेक्ट आंसर देगा तो उसका हम अगले वीडियो में नाम भी लेंगे, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। वो होमवर्क जरूर मतलब आप बताइएगा। देखिए इससे क्या होगा, आप होमवर्क के अगर आप कंप्लीट करते हैं तो आपका जो पीछे का रिवीजन होगा और थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेवल भी इंक्रीज होगा कि हाँ हमें पता है। नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सेशन रेगुलर लगाइए, जरूर आपका वोकेबलरी इंप्रूव होगा। नेक्स्ट वर्ड है स्ट्राइक डाउन। क्या है? स्ट्राइक डाउन। स्ट्राइक डाउन क्या है? एक वर्ब है, ठीक है, जिसका मीनिंग होता है to decide that a law और rule is illegal and should be ignored. मतलब ऐसा मतलब डिसाइड करना कि कोई जो लॉ है, कोई नियम है या फिर रूल है जो क्या हो, इलीगल हो, क्या हो, इलीगल हो, और उसको क्या करना देना चाहिए, उसको इग्नोर कर देना चाहिए। तो स्ट्राइक डाउन मतलब समझिए कि कोई ऐसा रूल जो मतलब इलीगल हो तो उसको इग्नोर कर देना चाहिए। तो हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा? निरस्त करना। क्या कर देना? निरस्त करना। किसी जो बेकार रूल है, जो रूल मतलब किसी काम का नहीं है, उसको क्या कर देना, इग्नोर कर देना। सिनोनिम्स की बात करें तो एनुअल हो सकता है, इनवैलिडेट हो सकता है, डिजॉल्व हो सकता है, फिर रिसाइंड हो सकता है। ये सब इसके सिनोनिम्स है। एनुअल, इनवैलिडेट, मतलब मान लीजिए किसी के वैलिडिटी को खत्म कर देंगे तो क्या हो जाएगा, इनवैलिडेट हो जाएगा, डिजॉल्व, ठीक है, रिसाइंड, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए, जिसका मतलब होता है निरस्त करना, यानी कि किसी इलीगल रूल को क्या कर देना, खत्म कर देना, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड, और आज के सेशन का ये लास्ट वर्ड है, वर्ड है इंसेप्शन। देखिए इंसेप्शन, इसके लास्ट में आई ओ एन सफिक्स आ रहा है, तो इस, ये क्या हो गया, नाउन हो गया। और इसका मीनिंग की बात करें तो मीनिंग हो जाएगा द बिगनिंग और फर्स्ट साइन ऑफ समथिंग, यानी किसी चीज़ का पहला साइन दिखना। मान लीजिए कि आप कोई बीज, मतलब आप कोई बीज डाले, ठीक है, तो उसमें जो छोटा सा पहले निकलता है अंदर से कली वगैरह, तो वो क्या होता है, फर्स्ट साइन होता है कि उसके ग्रो करने का, कि हमारा प्लांट्स क्या हो रहा है, ग्रो हो रहा है। तो इंसेप्शन मतलब क्या होता है कि मतलब कोई चीज़ स्टार्ट होना या उसके शुरू होने का साइन दिखना पहला, ठीक है। तो हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, आरंभ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आरंभ हो जाएगा, ठीक है। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स डाउन, कंसिनमेंट, कंसेप्शन या फिर ऑनसेट हो सकता है। डाउन, कंसाइनमेंट, कंसेप्शन या ऑनसेट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। तो आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा। सेशन पसंद आया होगा तो वीडियो जरूर लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले सेशन में। जय हिंद।